आउज़ बिल्लाइ मिने शेत्वाने राजीन बिस्मिल्लाइ टॉक्माने रहीं असलाम लेकूम दोस्तों मैं हूँ मौफिन दवा और आप लोग देख रहे हैं विर्चुल स्टूडेंट स्पोर्ट सेर्विसिव यूट्यूब चैनल दोस्तों मैंने एक नया चैनल शुरू क दिया है जिसका नाम मैंने टॉंटिफोर आर फैवन टीचर्व ऑनलाइन रखा है दोस्तों उस चैनल के उपर मेरे बहुत सारे आपके जो मुश्किल सब्जेक्ट्स हैं उनके लेक्चर्स अवेलेबल हैं उसमें आपका फी प्लस प्लस है उसमें आपका इंटुटक्शन ट गुजारिश है कि आप उस चैनल पर जाएं ना फिरफ खुद वीडियो देखें बलके अपने दोस्तों से भी शेयर करें उस चैनल का जो यूरल है मैंने इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी आड़ कर दिया है और इस वीडियो के एक्तताम पर भी आपको नज़र आए दोस्तों आज की जो मेरी वीडियो है ये ये 504 फॉस्ट्वर इंजिनरिंग की जो हमारी अफाइन्मेंट नंबर टू आई यूई है उस हवाले से है दोस्तों आफाइन्मेंट शुरू करने से पहले मैं आपको पताता चलूँ कि मेरी जितनी भी वीडियो होती हैं वो फिरफ और फिरफ आपको आईडिया देने के लिए होती है तो आप उनको एफन आईडिया ही परसीव किया करें और अगर उसमें कहीं प्लस माइनस की गलत पहला किक वेस्टन जो है उसका कुछ केश दिया गया कुछ केश जो है कुछ इस तरीके से है थीज़ डिज़ ओनलाइन शॉपिंग इस बेरी पॉपुलर डिफरेंट ओनलाइन शॉपिंग फाइट्स अफर वराइटी अफ्राइट्स तूदा कफ्टमर अ कफ्तमर कें any of 5 states during its lifecycle. Pants states वो कसरता है. Store management add new item into the system which become available for purchase to the customer. They can also remove or disable the item which become unavailable to the customer. Customer can select an item to their cart and they go also remove from the cotter to be available for purchase again. अटोट इन किवे काफ्डू Postो परचेस्ट लिए रॉटित साहिडो एटी झाओ ड्रिक् finde किये पर दॉट तरिकी कुवेजल how इन किनाओ कफडू novगो दॉट तփङे बाप्ड़ ये काफ्या कासी में प्रचेज अगीन प्रचेज आइटम विल बिडिपाइट तो दे कफ्टमर आफ्टर कंफर्मिंग इस टेट फो प्रड़क्ट आइटम यह में केस दिया गया और इसमें बताया गया कि अनलाइन जो शॉपिंग है वो बहुत आम है और एक जो यूजर आता है वो वेबसाइट पे एंटर करता है वेबसाइट का नाम है फिलेक्ट इप्रोड़क्ट विच वांट्स टू बाई और सेलेक्ट करने के बाद वो अपनी डिटेल डालता है अगर प्रोड़क्ट अवेल स्टेट है उन को हमने इडेंटि फाइट करना है इसमें से इसमें से ऑद जो है इस के अंदर बनानी है The second question of this assignment is Suppose you are hiring a software engineer in XYZ organization for maintaining and designing of existing educational institute system हम जो है किसी एक education institute के अंदर जो है as a software developer हायर होते हैं और we are maintaining the system of that institute और उस का system हम manage कर रहे For the purpose you will need to apply software design principle for the good maintainable design उसके लिए आप जो है एक अच्छा software design maintain करते हैं All changes in the system design should be localized So it should have minimal effect Other parts of the system A small portion of code from the existing system is given below हमें उस system का एक छोटा सा code दिया गया है this code is observed to be loosely cohesive You are required to apply software design principle and make the code highly cohesive कि हमने highly cohesive एक कोड बनाना है कोड में हमें एक क्लास दी गई है प्राइवेट है उसका उसका वित वित करते है उसका हूं कमें कोर्स कोर्स कड है वित कर्च है जो इन्त क्रेडिट ऑषचरां कार्च है एच अच प्रन पूलोच्छ स्टूदक ग्रलिक य्पार बमार्स दी गई है वाइड सेट कोर्स कोड है, वाइड सेट कोर्स नीम है, वाइड सेट क्रेडिट आवर्स है, वाइड काउंट इन्रोल्ल स्टूडेंट है, वाइड सेट स्टूडेंट आईडी है, और उसके बाद स्टिंग गेट कोर्स कोड, स्टिंग गेट कोर्स नीम, इंट गेट क्रेडि डाइग्राम बनानी है और second one question if जिसमें हमने highly cohesive design बनाना है ये दो हमारी if assignment की requirement है तो चलिए हम लोग अपनी solution की तरफ चलते हैं और उसमें हम सबसे पहले बनाएंगे state transition diagram दोस्तो state transition diagram बनाने के लिए सबसे पहले जो हमारी state में सारी उनको मैंने ले लिया है उसमें हमारे पास एक user है एक registration system है और उसके बाद products है उसके बाद shopping cart है shopping cart के बाद address है address के बाद जो है हमारे पास payment है payment के बाद हमारा delivery system है दोस्तो जब भी एक user जो है वो website पे आएगा to shopping any product कोई भी चीज़ खरीदने के लिए तो वो सबसे पहले देखें यहाँ पे मैंने एक arrow से represent कर दिया है कि वो हमारी website को visit करेगा visit करने के बाद वो हमारे system के उपर register हो जाएगा और हम यह check करेंगे कि this user is authorized user or not अब authorization कैसे check होगी जब वो हमारे system के उपर register हो जाएगा तो वो अपना username और password एंटर करेगा और हम अपने stored database के अंदर यह देखेंगे कि यह इस बंदे का ID और password जो है वो जो enter कर रहा है वो इसके अंदर store है यह नहीं है अगर store है तो वो उसको authorized user access दे देगा मकलब अगले page पर ले जाएगा अगर वो authorized user नहीं है तो वो उसको वहीं से खतम कार देगा यह तो हो गया authorized user का इसी तरह registration system के साथ एक और भी चीज़ जुड़ी हो यह login अगर वो हमारी website से किसी चीज़ को खरीदना चाता है या कोई चीज बाय करना चाता है या वो कोई item मंगवाना चाता है तो वो सबसे पहले जहाए उस system के उपर login होगा जब और यह सारे का सारा process भी है registration system के उपर चाल रहा है सबसे पहले वो आया उसने हमारी website visit की उसके बाद वो register हुआ register होने के बाद उसने खरीदारी करने के लिए login हुआ उसने अपना ID password एंटर किया उसके बाद दोस्तों वो फर्च product करेगा वो मुख्लिफ products को देखेगा जैसे हम normally करते हैं अगर हम किसी website पे जाएं जो shopping के दिख से related है तो हम वहाँ पे अपनी मर्वी से filter करके कि हमारे इतनी range है यह model चाहिए यह चीव चाहिए तो उस साथ से हम अपनी products को search करते हैं product को search करने के बाद हम क्या करते हैं हमने जो product particular खरीदनी होती है उसको add कर देते हैं shopping court के अंदर और यहां पे एक arrow के वरिया मैंने add product भी लिख दिया है कि वो shopping court के अंदर add हो गई है उसके बाद अगर हमें कोई product ऐसी है जो बाद में हमें याद आया कि ओह हो यह product हमने नहीं खरीदनी थी तो उसके लिए क्या करते हैं हम अपने shopping court को update करते हैं मतलब उस में से अगर कोई product खतम करनी हैं और हमारे given case के अंदर भी हमें बताया क्या था कि हमारे पाफ 5 states होंगी पहली वो products की है उसमें search कर लिया है product को उसके बाद उसने अपने shopping court के अंदर add कर लिया है उसके बाद अगर वो कोई product remove करना चाता है कोई सी product को update करना चाता है तो वो update कर सकता है और उसका shopping court जो है according to the given detail वो update हो जाएगा उसके बाद अगर वो किसी और एक और product को add करना चाता है जो वो miss कर गया है तो वो एक और नई product भी अपने shopping court के साथ add कर सकता है तो कहने का मतलब यह हुआ कि वो ना फिरह product को search कर सकता है बलके किसी product को अपने shopping court से खतम कर सकता है किसी एक नई प्राड़क्ट को अपने शॉपिंग कार्ट के अंदर एड कर सकता है किसी एक प्राड़क्ट की जो है इन्फरमेशन को अपडेट कर सकता है मतलब यह कि वह चाहे तो एक आइटम की शिपिंग कार्ट के अंदर डाल दे या उसी प्राड़क्ट के दो आइटम shipping court के अंदर डाल दे तो वो product जो है वो update हो जाएगा उसके बाद वो अपना address एंटर करेगा जिसके उपर उसने अपने product मंगवानी है इस diagram में आपको ये भी नज़र आ रहा होगा enter address एक arrow के साथ मैंने प्रिजेंट कर दिया उसके बाद हम उसके address को चेक करेंगे अगर वो address valid है तो आगे हम उसको payment system के उपर लेकर जाएंगे अगर वो invalid address है तो हम दुबारा वापस उसको address वाले system के उपर लेएंगे और उसके कहेंगे जी please enter the address free again दुबारा से जो है आप address एंटर करें जब address जो है वो valid हो जाएगा तो उसके बाद हम उसके ले जाएंगे payment system के उपर और जहां पर हम उसके user को कहेंगे कि please select your payment method from which you have to pay the amount इस payment method को भी मैंने एक arrow के पर ये payment method की तरफ रिप्रिजेट कर दिया उसके बाद हम उसका payment method भी चेक करेंगे कि कि आया वो fake user तो नहीं है वो कहीं गलत payment address तो add नहीं कर रहा है method एड तो नहीं कर रहा है अगर वो valid है तो हम उसके order को जो है वो confirm कर देंगे और जहां हमारा dispatch section या delivery वाला section है उसकी तरफ वो request चली जाएगे अब delivery section या जो हमारा dispatch section है वो उस product को deliver कर देगा user की तरफ अगर उसकी payment clear हो गई है तो उसके साथ ही हमारा ये जो state transition diagram है वो खतम हो जाता है और यहां पे end के उपर आपको green color का एक dot नजर आ रहा है जिसके साथ मैंने end लिख दिया तो दोस्तों ये था एक idea इस diagram को बनाने का आप लोग इसके अंदर addition भी कर सकते हो और states भी डाल सकते हो इसमेंसे किसी state को remove भी कर सकते हो तो इस तरीके से आप ये अपनी state transition diagram बना सकते हो इस तरीके से हमारा जो question number one है वो solve हो जाता है इसके बाद दोस्तों बारी आती है question number two की जिसके अंदर हमें ये code दिया गया था और हमने highly cohesive design principle यूज़ करते हुए अपने code को highly cohesive बनाना था designing principle को use करते हुए being a software developer इसमें जो है हमें एक ही class दी गई है जो के course की है उसके बाद इसमें आगे private data member भी है और public data member भी है दोस्तों ये है हमारी loosely cohesive design हमने जब loosely cohesive design से highly cohesive design की तरफ जाना हो तो हम हर चीज़ को अलग-अलग जो उससे relate करती है उसकी classes बनाते हैं जैसे अब यहां पर आपको class नजर आ रही है course की course के अंदर देखें course code है course name है credit hour है enrolled student है student ID है student name है student current semester है और student CGP है अब इसके अंदर दोस्तों यह जो पूरे का पूरा code लिखा हुआ है इसके अंदर दो चीज़ें exist कर रही है एक course से related information exist कर रही है दूसरा student से related information exist कर रही है जो course से related information है वो course code course name credit hour है enrolled student है उस course के अंदर जो student से related information है वो हमारे पाफ student ID है student current semester है student name है और student CGP है तो दोस्तों जब हमारे पाफ loosely cohesive design होता है उसके अंदर यह सारी information चाहे वो कितने भी entities से क्यों न उठाई गई हो बस एक ही class बनाई और उसके अंदर डाल दी लेकिन जब हम जाते हैं highly cohesive design की तरफ तो हमारी कोशिश ही होती है कि हर जो information है उसकी अलग-अलग हम classes बनाएं और उसके अंदर जो उससे relevant information है फिर वो ही enter करें तो अब इस code का हमने क्या करना है हमने ये loosely cohesive है मकलब सारी जीज़ें एक ही जगह के उपर उन्होंने डाल दी है हमने जो है इसको highly cohesive बनाना है मकलब हम हर class को जो अलग-अलग हो सकती है उसको अलग-अलग करना है ज़रूरी नहीं है कि आप भी मेरी तरह दो ही classes बनाए एक courses की एक student की आप और भी बना सकते हो यहां पर जो है मैंने दो classes बनाई है पहली जो class है दोस्तों वह देखे मैंने course related class बनाई उसके फिर आगे private member data member रखे उसके बाद उसके public data member रखे प्राइवेट data member के अंदर मैंने फटरिंग course code, फटरिंग course name, int credit hour, int enrolled student रख दिया public data member के अंदर मैंने wide set courses रख दिया, wide set course name रख दिया, wide set credit hours रख दिया और साथ ही फटरिंग get courses, फटरिंग get course name, int get credit hour ये एक class बना दी है मैंने courses के नाम की और इसी तरह मैंने दूसरी class बना दी है student की courses के अंदर जो है वो course वाली information है और student के अंदर जो है वो student वाली information है अब student class के अंदर भी मैंने आगे वही private data member और public data member private data member, int student ID, उसके बाद फटरिंग student name, int student current semester और float student fee GPA अब नीचे हमें जो दी गया था given case जो code हमें दिया गया था उसी मेंसे मैंने जो है फिर आपके नीचे public member भी उठा लिये data member उसमें wide set student ID है, int get student ID है, int get student current semester है तो दोस्तों आपने करना यही है कि आपको यह code दिया गया है इसी मेंसे आपने दो classes बनानी है, मैंने जैसे बनाई है एक course के नाम की, एक student के नाम की उसी जो code आपको दिया गया उसी मेंसे आपने private data member लेने है और फिर उसी code मेंसे आपने अपने public data member लेने है जो courses वाली class है, उसके जो private data member है वो हमने जो हमारा code given दिया गया है उसी मेंसे मैंने निकाल के student course, student course name student, sorry, string course code, string course name int credit hour और int enrolled student डाल दिया इसी तरह उसके public data member, wide set course code, wide set course name wide set credit hours, fitting get course code, fitting get course name और int credit hours ले लिया इसी तरह मैंने student की class नाई, उसके अंदर भी वहीं से जो हमें code दिया गया उसमें से ही लिये है private data member भी और public भी student के लिए int student id, fitting student name, int student current semester लगा दिया तो दोस्तों हमें loosely cohesive design दिया गया था, उससे हमने highly cohesive design बना लिया दोस्तों मुझे उमीद है आप लोगों को जो है idea मिल गया होगा कि आपने यह question number two है वो कैसे करना है दोस्तों end के उपर मेरी फिर वही गुजारिश है कि आप www.youtube.com slash teachers online for you open कीजिए वहाँ पे आपको CS101, MGT101, CF201, MGT201, HTML और बहुत सारे lectures available हैं आप वहाँ पे जाएए और उन lecture से ना फिर अफिर खुद फाइदा उठाएं बलके आप अपने दोस्तों से भी share करें और मुझे properly feedback दें ताके मैं और व्यादा से व्यादा lectures record करता रहूँ और व्यादा से व्यादा videos आपके लिए record करता रहूँ जिससे आपको फाइदा हो और आपको व्यादा से व्यादा सीखने का मौका मिले दोस्तों मिलते हैं अगली किसी एक assignment solution के साथ या GDP के solution, idea solution के साथ उस वक्त तक के लिए मौफिन भाई को इजावत देजिए Thank you very much दोस्तों, Allah हाफिज